करीबी की मुखबिरी से मारा गया जीवा लखनऊ मर्डर मामले में STF को मिले इनपुट। लखनऊ मुख्तार गैंग के शूटर संजीव माहेश्वरी उर्फ जीवा की लखनऊ के सेशन कोर्ट में हत्या उसके सुरक्षा काफिले में शामिल एक करीबी की मुखबिरी के बाद की गई थी। उसकी हत्या की साजिश में जौनपुर के एक समारोह में रचे जाने की भी आशंका है। ऐसे इनपुट मिलने के बाद अब STF ने जेल से पेशी पर जाते समय जीवा की सुरक्षा में मौजूद रहने वाले उसके करीबियों के बारे में छानबीन तेज कर दी है। माना जा रहा है कि जीवा के किसी प्रतिद्वंदी ने उसी के गुर्गे को टूल बनाकर वारदात करवाई है। जिला जेल से संजीव माहेश्वरी उर्फ जीवा पुलिसकर्मियों की सुरक्षा के साथ अपनी खुद की सिक्योरिटी लेकर पेशी पर आता था। जिला जेल से निकलते ही लग्जरी गाड़ियों का काफिला उसकी गाड़ी के आसपास मौजूद रहती थी। किसी भी आशंका पर उसकी सिक्योरिटी में लगे उसके गुर्गे उसकी गाड़ियों को अपनी गाड़ियों से कवर करके ही आगे बढ़ाते थे। सूत्रों का यह भी कहना है कि जेल से निकलते ही उसके गुर्गे उसे बुलेट प्रूफ जैकेट मुहैया करवा देते थे, जिसे पहनकर ही वह पेशी पर आता था। बुधवार को पेशी पर आने के दौरान उसने बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं पहनी थी। आशंका जताई जा रही है कि साजिश के तहत ही गर्मी का हवाला देकर उसे जैकेट नहीं पहनाई गई और इसकी सूचना वारदात को अंजाम देने वालों तक पहुंचा दी गई थी। शूटर को मालूम था कि बुधवार को जीवा बिना बुलेट प्रूफ जैकेट के कोर्ट रूम में दाखिल होगा, इसीलिए जीवा की पत्नी की अर्जी पर आज सुनवाई। विस नई दिल्ली। जीवा की पत्नी पायल महेश्वरी ने आपराधिक मामले में अग्रिम जमानत की गुहार लगाई है। सुप्रीम कोर्ट आज इस मामले में सुनवाई करेगा। जीवा की लखनऊ में कोर्ट परिसर में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पायल महेश्वरी ने अर्जी में गिरफ्तारी से सुरक्षा प्रदान करने का आग्रह किया गया है। लखनऊ में मददगार को तलाश रही पुलिस जीवा को भरी कचहरी में मौत की नींद सुलाने का आरोपी विजय मंगलवार को ही लखनऊ आया था। वह घरवालों से नौकरी तलाशने जाने की बात कहकर निकला था।